Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. Lok Seva Aayog भर्ती notification रिलीज़ हुआ है। इसमें वेरियस पोस्ट रहेंगी, किस किस पोस्ट पर भर्ती है वो हम notification में क्लियर करेंगे, लेकिन अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं Baal vikas pariyojana adhikari, nayab tahsildar एंड उप पुलिस अधीक्षक, ये पोस्ट जिन पर भर्ती की जानी है इनमें से सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी आई हुई है उप पुलिस अधीक्षक एंड नायब तहसीलदार की पोस्ट पर हैं। इसके अलावा Baal vikas pariyojana adhikari से रिलेटेड मुझे कमेंट आते हैं कब वैकेंसीज आएंगी। सो Baal vikas pariyojana adhikari की भी वैकेंसी आ चुकी हैं। एक सौ इकहत्तर टोटल वैकेंसीज हैं। ऑल इंडिया से मेल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसकी जो एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट है वो एक दिसंबर है। एक दिसंबर से इसके application start होंगे, ऑनलाइन आप अप्लाई करेंगे। last date इसकी रहेगी तीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। It means अभी इसके application start नहीं हुए हैं, बहुत ही जल्द इसके application start होंगे एक दिसंबर से, अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं, क्योंकि वेरियस पोस्ट हैं, अलग-अलग पोस्ट हैं जिन पर भर्ती की जा रही है। हम notification में क्लियर करेंगे। अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, अगर इसकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसको फुलफिल करते हैं, then apply करने से पहले डिटेल notification केयरफुली रीड कीजिएगा। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ओके, सो चलिए अभी हम notification देख लेते हैं। ये जो notification है छत्तीसगढ़ स्टेट से आया हुआ है, छत्तीसगढ़ lok seva aayog से ये notification रिलीज़ हुआ है। और इसमें जो प्री एग्जाम डेट है तेरह फरवरी दो हज़ार बाईस को आपका प्री एग्जाम रहेगा और मेंस एग्जाम की डेट है छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस एवं उनतीस मई दो हज़ार बाईस। जो application start होंगे वो आप यहाँ पर डेट देख रहे हैं एक दिसंबर से लेकर के तीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा। अब हम यहाँ पर, अ, कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, अगर आप अप्लाई करते हैं तो आप ज़रूर इनको रीड कीजिएगा। एंड यहाँ पर पोस्ट आप देख रहे हैं, राज्य प्रशासनिक सेवा जिला अ-, जिला अध्यक्ष, उप जिला अध्यक्ष, राज्य पुलिस सेवा में उप पुलिस अधीक्षक की तीस वे-, तीस पोस्ट हैं। इसके अलावा वित्त विभाग से भर्ती है, जिला आबकारी अधिकारी, श्रम पदाधिकारी, रोजगार अधिकारी, सहायक संचालक, जिला महिला एवं बाल विकास अधिकारी, जिला सेनानी, नगर सेना सहायक संचालक एंड अधीक्षक जिला जेल, मुख्य कार्यपालन अधिकारी, Baal vikas pariyojana adhikari, छत्तीसगढ़ अधीनस्थ लेखा सेवा एंड आबकारी उप निरीक्षक। सो यहाँ पर वेरियस पोस्ट हैं जिन पर भर्ती की जा रही है। टोटल आप देख रहे हैं वैकेंसी एक सौ इकहत्तर है और सैलरी भी आप पोस्ट वाइज यहाँ पर देख सकते हैं किस पोस्ट के लिए कितनी सैलरी यहाँ पर रखी गई है। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं, वो आप चेक कीजिएगा। यहाँ सबसे पहले हम प्री एग्जाम के सेंटर आपके कहाँ पड़ेंगे, तो सीजी स्टेट से वैकेंसी है, लेकिन अदर स्टेट के कैंडिडेट भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बस आपको जो रिलैक्सेशन है, अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हैं और, अ, आप अगर इसमें अप्लाई करते हैं और छत्तीसगढ़ के मूल निवासी नहीं हैं तो आपको जनरल कैंडिडेट माना जाएगा, आपको रिलैक्सेशन या जो भी रिजर्वेशन है वो आपको नहीं मिलेंगे। ओके, इसमें है अंबिकापुर, बैकुंठपुर, बिलासपुर, धमतरी, दुर्ग, भिलाई, दंतेवाड़ा, जगदलपुर, जांजगीर चांपा, जसपुर, कवर्धा, कांकेर, कोरबा, महासमुंद, रायपुर, रायगढ़, राजनांदगांव, बलौदा बाजार। ये इसके प्री एग्जामिनेशन सेंटर है। मेन एग्जाम जो होगा वो अंबिकापुर, बिलासपुर, दुर्ग, भिलाई, जगदलपुर और रायपुर इसके सेंटर रहेंगे। अब यहाँ पर देखेंगे एज लिमिट दी गई है तो एक एक दो हज़ार इक्कीस के बेस पर काउंट की जाएगी, जिसमें राज्य आरक्षी सेवा के उप पुलिस अधीक्षक की जो पोस्ट है, इसके जो कैंडिडेट हैं उनके लिए एज लिमिट है 21 से 28 साल। जनरल कैटेगरीज के लिए है, रिजर्व कैटेगरीज को और छत्तीसगढ़ के जो मूल निवासी होंगे उन्हीं को यहाँ पर रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। इसके अलावा आयु सीमा में छूट यहाँ पर दी गई है, किस किस पॉइंट्स पर आपको मिल सकती है वो आप देख लीजिएगा। और हाइट यहाँ पर जिला उप पुलिस अधीक्षक पोस्ट के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर मेल के लिए रखी गई है, एक सौ छप्पन सेंटीमीटर फीमेल के लिए रखी गई है। ओके, इसके अलावा जो अदर पोस्ट रहेंगी उनके लिए जो एज रखी गई है वो है 21 से 30 साल। ओके, जो पुलिस अधीक्षक, उप पुलिस अधीक्षक की जो पोस्ट है उसके अलावा जो अदर पोस्ट रहेंगी उनके लिए एज रखी गई है 21 से 30 साल। वही जो रिजर्व कैटेगरीज को बिलोंग करेंगे, छत्तीसगढ़ के मूल निवासी होंगे, उनको रिलैक्सेशन रहेगा। हाइट पोस्ट वाइज भी दी गई है, किस किस पोस्ट के लिए हाइट रिक्वायर्ड है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं और उसमें अगर फिजिकल मांगा जाता है, जो हाइट देखी जाती है तो वो आप यहाँ से देख लीजिएगा। अभी यहाँ पर नीचे यहाँ पर कुछ पॉइंट हैं जो आप देख लेंगे। एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर क्या रहेगी, तो इसमें जो एप्लीकेशन फ़ीस है, छत्तीसगढ़ के मूल निवासी हैं और रिजर्व कैटेगरी को बिलोंग करते हैं उनके लिए तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है। इसके अलावा जो अदर कैंडिडेट हैं, छत्तीसगढ़ के जनरल कैंडिडेट या अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए चार सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस होगी और ये एप्लीकेशन फ़ीस नॉन रिफंडेबल रहेगी। ओके, इसके बाद त्रुटि सुधार है, हंड्रेड रुपीज़ दे करके जो भी इसमें करेक्शन आप कर सकते हैं अगर करना चाहें, कोई भी मिस्टेक अगर होती है तो उसका अलग से टाइम वगैरह रहता है जो आप देख लीजिएगा। ओके, सो इसके लिए यही है। अब जो सिलेबस रहेगा वो आपको डिटेल notification में दिया जाएगा, तो अगर इसमें अप्लाई करते हैं आप उसको चेक कर लीजिएगा डिटेल सिलेबस। एंड इसमें सबसे ज़्यादा पोस्ट किस पोस्ट के लिए वैकेंसीज आई हुई हैं वो भी मैंने आपको बता दिया है। अदर स्टेट से मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आप जनरल कैंडिडेट हैं, जनरल कैटेगरी में आपको रखा जाएगा। सो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनको आप ध्यान रखिएगा और अगर इसके लिए एलिजिबल हैं तो ज़रूर इसमें अप्लाई कीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए। Thank you.